बड़ा ही मतलबी जमाना है अब देखो मेरा दोस्ट जो कहता था जान भी मांगो के तो हाजर है वो अपनी गर्फ्रेंड को जान कहता है मैंने जब मांगी तो गालियां देने लगा सास ने बहु से कहा बहु जानती हो जब मैं उमीद से थी मैंने जो कुछ भी खाया आज मेरे बेटे को वो चीजें पसंद है तो बहु ने कहा लेकिन मांगी आपको कमजगम चर्स से परहिज करना चाहिए था इतना ही नहीं दोस्तो ऐसे लोग भी हैं जैसे खान साब से इंटर्वीव में पूछा गया आपको कितने सालों का तजरुबा है तो खान साब ने कहा तीन सालों का विसे हमारी दो सालियां भी है मगर हमने उनको हाथ भी नहीं लगा है वैसे दोस्तों ये खान साब किस तजर्बे की बात कर रहा है। दोस्तों जब भी सफर पर निकलें तो दूसरे मसाफरों का भी ख्याल रखें। जैसे इन भाई को देखें सिगरेट पीने के लिए भी इजाज़त मांग रहे हैं। इनसे भी अच्छी तबियत के मालिक बाबा जी को देखें। जिन्होंने ना सिगरेट की अजाज़त दे दी है बलके इसके इलावा भी बहुत कुछ खाने की अजाज़त दे दी। अबुजी आपको कोई प्रेशानी नहीं हो तो एक सिगरेट भी सकता हूँ। वाई माजी तब से तो गो खाना हमने कोई परेशनी है। ऐसे जो साब के काम चेक करें घबराट में कुरानी आयात की तर्ती भी इन्होंने चेंज़ कर दी। इस बाबाजी की जहानत चेक करें पोते की शिकायत की टीचर ने तो कैसे उसे मुतमिन कर रहा है। एक लाइक तो बनता है बाबाजी के लिए। आपका पोता गंदी-गंदी कालियां देता है। अभी छोटा है ना जिब बड़ा होगा तो अच्छी अच्छी देगा। इस भाई साब को बच्चे से पूछना महगा पड़ गया। अरे बेटे सकूल जा रहे हो। तुम्हारा बाब स्कूल ड्रेस पहना के तुम्हें आनीमून पर बैस्ता था। क्या आपके भी ऐसे दोस्त हैं कॉमेंट सेक्षिन में उनके नाम मेंशेंट करें। काले काले मुखडे पे काला काला चस्मा क्योड़ें। तिर्ना आपका। ये बेचारी तु चटनी मांग रही थी मम्ही ना जाने क्या सोच बैठी। ये एक समसा बचे तू खोया ले। मम्ही मैं उसके बिना निकाज़ती। किसके बिना। चटनी के बिना। मियां साब को शादी का शोक और बीवी ने उनका शोक उतारना था। और जो बचे होंगे वो मुनाफा है वेरी नाइस। ये हम बिलकुल बीच डाले पगर फसल कैसे उग सकती है। एंकर साहिबा ने तो शायद तजरुबे के लिहास से बात की थी। सबता तारुफ हो गया थी जबर देस। आप मैडिट हैं यां मैडिट हैं यां मैडिट हैं। नहीं ये मेरी बेटी शादी के बगार नहीं है। ये चीज़ें कमारों के देखने की जहां से सबक हासल होता है। अगर आजकल के लोग प्रैक्टिकल पर रेकिन रखते हैं। इन पापा की परी के काम चेक करें। जिनका प्रोग्राम वाकई वड़ गया। इस मुलाजम के काम चेक करें। जो बरफ की केंट पे जूल रहा था और जूलते जूलते द्यारी से हाथ दो बैठा। देखा आपने लापर वाई का नतीजा है। बड़े घजब की गर्मी हो रही है आजकल। इसी कमरे में बहुत लोग घुसे हुए हैं तो जहानत से जगा हासिल करनी पड़ती है। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहां पर चला तुमको पागल कुटे का गाड़ी उटा के ले जाएगा बता रहा हैं हम। इन महतरमा के काम चेक करें। पहले सहली को कहती हैं खाने को दो फिर नखरे दिखाती हैं। लो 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 हासिए। इस दुनिया के आखिरी अकल मन्द आदमी के काम चेक करें। यार बात तो ठीक है इस आदमी की गर्मी अपनी जगा मगा ठंग से तो बचा हुआ है यार तो यार गर्मी बहुत हो रही है लेकिन गर्मी का एक फायदा तो है क्या थंड नहीं लगती लो जनाब इस ने तो पाकिस्तान के खुबसूरत हसीनाओं से डारेक्ट पंगा ले लिया खुबसूरत ओरतों के लिए डिसकाउंट भी हो जाता है खुबसूरत ओरतों को अच्छे कपड़े भी दिखा देते है मैंने आज दिकर पाकिस्तान में कसम खुबसूरत ओरत देखी है सारा पोडर का माल है वो मौत का परिष्टा आते है ना तो वो भी देखता है वो कहता है कबस करने के लिए आता है तो उससुबह उसका शेरा चेंज होता है मजा आया इन औरतों ने तो आज सच के सारे रिकार्ड तोड़ दिये दोस्तों एक लाइक इनका हक है ज़रूर करना वो औरतें और ही थी जिनकी याद में ताजमहल बनवाए गए हमारी तो कबरे भी पक्की करवाई जाएंगी कहीं दुबारा वापस ना आजए इन मौलान साब की मुझे तो कोई समझ नहीं आई पता नहीं कौन सा मंतर पढ़ रहे हैं अगर आप लोगों को समझ आया तो कॉमेंट में ज़रूर बताना इस सब क्या देखना पढ़ रहा है अच्छा है मैं अंधा हूँ इस पापा के परी ने कुते के प्याले में दूद डाल कर रखा कुते को देने के लिए इस दूद पे बिला जबट पढ़ा कजब बेज़ जती है यार बहुत खूब वाकए रब ने बना दी जोड़े मैं क्यूं किसी और को देखू मेरा वाला चिसी से कम है क्या अरे कौन है तेरा वाला दिलवाले तो बहुत दें लेगिन प्यार में जो पागल हो जाए ऐसे दिलवाले को आदप इस बाबा जीन ने तो गोवेदा के ब्रेक डांस का भी रिकार्ड तोड़ दिया दोस्तों अमीद है कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत बूलना अपना ख्याल रखना अलाहाफेज